बुजुर्गों के लिए healthy lifestyle tips. जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, शरीर अपनी तंदुरुस्ती और शक्ति को खोता चला जाता है। ऐसे में उम्र से संबंधित स्वास्थ्य समस्याओं को रोकने के लिए स्वस्थ आहार बनाए रखना महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए जानते हैं वरिष्ठ लोगों से संबंधित आहार के बारे में, जिसे उन्हें अपनाना चाहिए। ऐसे वृद्ध वयस्क जो पहले से किसी गंभीर बीमारी जैसे हृदय रोग और कैंसर या फिर मांसपेशियों और हड्डियों की समस्या से जूझ रहे हैं, उनमें परिवर्तन से संबंधित स्वास्थ्य स्थितियों का अधिक खतरा होता है। लेकिन पोषक तत्वों से भरपूर खाद्य पदार्थ खाकर और सक्रिय जीवन शैली बनाए रखकर इनमें से कई जोखिमों को कम भी किया जा सकता है। नंबर एक, कैल्शियम युक्त भोजन करें। कम फैट वाले डेयरी उत्पाद जैसे टोंड दूध और पत्तेदार सब्जियों का सेवन करें, क्योंकि इनमें कैल्शियम समृद्ध मात्रा में होता है। नंबर दो, अनसैचुरेटेड फैट वाले डाइट लें। सैचुरेटेड फैट को कम करें और तले हुए भोजन, हाई फैट वाले डेयरी और मांस को कम करें। इसके बजाय एवोकैडो, मछली और वनस्पति तेलों जैसे अनसैचुरेटेड फैट वाले फूड्स का सेवन करें। नंबर तीन, फाइबर युक्त फूड्स का सेवन करें। उच्च फाइबर वाले फूड्स जो पोषण से भरपूर होते हैं, उनके सेवन से कब्ज में राहत मिल सकती है। ये फूड्स आपके शरीर में विटामिन, खनिज और पोषक तत्वों की आपूर्ति कर सकते हैं, जिनकी आपके शरीर को आवश्यकता होती है। कच्चे फल, सब्जियां और साबुत अनाज आहार में फाइबर के समृद्ध स्रोत हैं। नंबर चार, लीन प्रोटीन। हाई प्रोटीन, कम फैट वाले खाद्य पदार्थ मांसपेशियों के निर्माण और संभावित वजन घटाने के लिए अच्छे हो सकते हैं। अच्छी सेहत और संतुलित पोषण के लिए अलग-अलग तरह के प्लांट और मीट को चुनें, जैसे सफ़ेद मांस वाली मच्छी, अंडे का सफ़ेद भाग और बीन्स। नंबर पाँच, पानी और हेल्दी ड्रिंक। पानी पीने से डिहाइड्रेशन को रोका जा सकता है, जिससे दिमाग को हेल्दी रखने में भी मदद कर सकते हैं। इसके परिणाम स्वरूप मूड में बदलाव हो सकता है और शरीर के तापमान को बनाए रखने में मदद मिल सकती है। इससे कब्ज और गुर्दे की पथरी को रोका जा सकता है। इसके अलावा कम फैट वाले दूध, शुगर फ्री ड्रिंक्स या 100 प्रतिशत शुद्ध फल या सब्जियों के रस का सेवन करने से कैल्शियम, पोटेशियम और विटामिन डी जैसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व की आपूर्ति हो सकती है।
नंबर छः, जायफल। मोरिंगा की पत्तियाँ या जायफल खून की कमी या एनीमिया में फ़ायदेमंद होता है। अल्फाल्फा में आयरन, विटामिन सी और फोलिक एसिड जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हीमोग्लोबिन बढ़ाने में मदद करते हैं। हल्दी के नियमित सेवन से शरीर में हीमोग्लोबिन का स्तर बढ़ सकता है और एनीमिया से बचाव हो सकता है। नंबर सात, तांबे के बर्तन में पानी पीना। एनीमिया या खून की कमी होने पर तांबे के बर्तन में पानी पीना फ़ायदेमंद होता है। तांबे से थोड़ी सी मात्रा में आयरन पानी में घुल जाता है, जो हीमोग्लोबिन बढ़ाने में मदद करता है। रोज़ सुबह खाली पेट तांबे के जग, गिलास या कटोरे से पानी पीने का अभ्यास करें। यह रक्त में आयरन की मात्रा को बढ़ाता है और हीमोग्लोबिन के स्तर को सामान्य रखता है और हीमोग्लोबिन के स्तर को सामान्य रखता है और एनीमिया से राहत देता है। नंबर आठ, सफ़ेद तिल। तिल में अच्छी मात्रा में आयरन और फाइबर होता है, जो एनीमिया से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। तिल के सेवन से शरीर में हीमोग्लोबिन का स्तर बढ़ता है। एनीमिया या खून की कमी से पीड़ित लोग रोज़ाना तिल का सेवन कर सकते हैं। एक चम्मच तिल को रात भर पानी में भिगो दें और सुबह उस पानी को पी लें। यह खून में हीमोग्लोबिन बढ़ाता है। इसका सेवन तिल की चटनी या लड्डू के रूप में भी किया जा सकता है। तिल के बीज खून की कमी को दूर करते हैं। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर भी ज़रूर करें। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।